Hello Friends, इस वीडियो में हम सिखेंगे How to Create और How to Define Account Group GL Account Group in SAP GL Account Group Define करने के लिए हम TQODI use करेंगे OBT4 Enter करेंगे यहां हम Individually New Entries जाके हम यह सारी Entries कर सकते हैं यह Time Saving के लिए हम जो हमारे Account Group already created है Different Different Companies में उसको Copy कर सकते हैं तो अभी मैं आपको Copy करके दिखाऊंगा क्योंकि यह पूरी Manual Activities है इसमें कुछ नहीं करना है हमने एक List त्यार करनी है Account Group की जैसे यहां अलड़ी दिख रही है फिर अप इन Number Range Decide करनी है कि Account Group हमारे किस Number में रेंज में होने चाहिए और यहां पर फिल करना है यह सारा हमें manually फिल करना है जैसे कि अगर आपको दिखाना चाहों तो New Entry में जाएंगे हैं यहां पर अपना Chart of Account टाइप करेंगे जो हमारा अलड़ी created है Account Group बनाएंगे Account Group लिखेंगे यहां बैक जाके हमने देख लाथा है तो अभी हम नए Manually Activity ना करकर के हम इनको जो अरड़ी बनेवे हैं Particular Company में उसको Copy करेंगे तो मैंने पहले ही अरड़ी हाँ पर एक Account Group बनाएवे Angel Power Company में तो हम वो सच करेंगे Ang1 Ang1 जो चाहँ Angel Group का Chart of Account है उसको सच करेंगे इसमें हमारे Account Group अलड़ी created है हम इसको सबको select कर लेंगे यह सारे हमने select करना है जो हमाँ Account Group चाहिए जील Account Group चाहिए अपनी Angel Heart Company के लिए Copy करेंगे हम सबको तो हम इसको सबको select कर लेंगे अपर इन्डिस वे यह अब हमारे यहां से select हो चुकिए सारी select हो चुकिए अब हमें क्या करना है अम यहां आपको जैसे भी पता है यहां इसे F6 से copy कर सकते हैं यहां इन्डिक भी कर सकते हैं हमने जैसे यह copy कर लिया है copy करने के बाद हम यहां पर इसमें chart of account अपना डालदेंगे, पहले यह angel का था, अब हमारा अपना H angel heart 0 1, वो angel power का था यह angel heart का है, तो हम एक एक करके सारे chart of account जाइंगे, यह हमने यहां सारी लगबख चीन कर दी है ताकि यह सब अकाउंट ग्रूप हमारी इंजलार्ट कंपणी में आ जाए यह हमने लास्ट होला भी कर दिया है एह 0 यहां हमने सब में अपना चाठ आवकॉन डाल दिया है अब हमें कुछ नहीं करना है ज़स्ट एंटर करना है और यहां से इसे सेव कर देना है अब हम यहां new transportation request क्लिक करेंगे और हम system को बताएंगे हमने क्या किया है हमने accounts GL account group defined for defined यह created created for angel heart 01 अब इससे save करते हैं यह हमरे account group created हो चुके हैं save होगे रखा okay thanks